जय माँ। श्री माताजी के कपड़े सीती और ठीक ठाक करती एक साधिका ने एक बार श्री माताजी के हाथ रुमाल को ठीक करने के लिए अपने पास लिया। उसने श्री माताजी के साथी दत्ता को कहा, ये हाथ रुमाल कितनी दफ़ा मैं ठीक कर चुकी हूँ। मेरे को लगता है कि अभी उसमें कोई असल कापड़ तो बचा ही नहीं है, सब कुछ है वो चिपकाया हुआ है। दत्ता ने जवाब दिया, उसमें कोई हरकत नहीं है। मैंने एक बार श्री माताजी से कहा था कि ये हाथ रुमाल अभी जर्जरित हो गया है, और ऐसा बोल के मैंने वो रुमाल बगल में रख दिया। श्री माताजी अपनी कुर्सी में से झड़प से उठी और मेरे हाथ में से वो रुमाल लेके बोली, ये रुमाल ने मेरी बहुत लंबे समय तक सेवा करी है, बहुत सारी सेवा करी है, और अब तू उसे दूर फेंकने की बात बोल रहा है। श्री माताजी की आंख जैसे कह रही थी, भले वो रुमाल में जीव नहीं है, लेकिन उसमें सूक्ष्म चैतन्य तो रहा ही है। श्री माताजी सोचती थी कि फूल मात्र रंग, आकार, सुगंध और सौंदर्य व्यक्त करता है, ऐसा नहीं है। हर एक पुष्प में कोई न कोई अभिप्सा, आध्यात्मिक संदेश अभिव्यक्त होता रहता है। यही सोचते सोचते विचार करके श्री माताजी ने तकरीबन 900 फूलों को आध्यात्मिक नाम दिए हैं। जैसे तुलसी भक्ति व्यक्त करती है तो गुलाब समर्पण। आठ वर्ष के गणेशन के मामा ने उनको एक श्री कृष्ण की वार्ता, स्टोरी सुनाई थी। वो वार्ता का उसके ऊपर बहुत ही गहरा प्रभाव था और उनका अंतर्द्वार मानो खुल गया था। वही रात को गुलाबी करेण पुष्प का एक गुच्छ गणेशन ने श्री माताजी को अर्पण किया। श्री माताजी गणेशन में हुए आंतर चेतना के संचार को अच्छी तरह से परख गई।
गणेशन ने दिया हुआ गुलाबी करण का गुच्छ माताजी के लिए वो अर्थ था कि प्रभु की ओर संपूर्णता से जा रहे विचार का माधुर्य अभी आगमन कर रहा है। माताजी जो सोचती थी वो होता था। हम ये भी कह सकते हैं कि श्री माँ ने जो होना था वो पहले से सोच लिया था। जय माँ।